हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? और आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं Realme X7 Pro की UNBOXING. तो इस वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो इस तरह का कुछ बॉक्स आपको देखने को मिल जाता है। तो जल्दी से इस बॉक्स को ओपन कर देते हैं और देखते हैं बाकी के कंटेंट्स। तो पहले हमें मिलेगा एक इनविटेशन लेटर जहाँ पे लिखा होगा welcome to Realme family. बाद में हमें मिलेगा एक अच्छी क्वालिटी का टीपीयू केस, उसके बाद ये टाइप सी केबल और एक 65 वाट का SuperDart Charge. उसी के साथ यहाँ पे एक डोंगल मिलती है और एक सिम इजेक्शन टूल। अगर बात करें हमारे डिवाइस की तो इस तरह का कुछ आपको डिवाइस देखने को मिलता है। अगर इसे प्लास्टिक रैप से निकाल दिया जाए तो इस तरह का आपको डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। ये एक रेनबो टाइप का डिज़ाइन आपको देखने को मिल जाता है पीछे की तरफ से, यानी यहाँ से यहाँ पे बहुत सारे कलर्स का मिक्सअप आपको देखने को मिल जाता है। सेम टू सेम यहाँ पे मुझे गैलेक्सी नोट 10 प्लस की याद आती है, जहाँ पे आपको ऑरा ग्लो कलर देखने को मिलता था, बट यहाँ पे आपको मैट फिनिशिंग भी दी गई है। उसी के साथ यहाँ पे आपको जो रियलमी का स्लोगन है डेयर टू लीप, उसका एक बड़ा सा लोगो देखने को मिल जाता है वर्टिकल स्टाइल में। तो आप मुझे कमेंट्स में बता दीजिएगा कि आपको इस तरह का टेक्स्ट अपने फ़ोन के पीछे लिखा हुआ पसंद आता है या नहीं। अगर बात करें बिल्ड की तो पीछे की तरफ आपको ग्लास देखने को मिल जाता है, उसी के साथ में है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन, और जो फ्रेम है वो यहाँ पे आपको प्लास्टिक का देखने को मिलता है। बात करें डिस्प्ले की तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा 6.55 इंच का फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाला 120 हर्ट्ज एमोलेड पैनल, और इसी के साथ में यहाँ पे आपको 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट भी देखने को मिल जाता है। और अगर बात करें पीक ब्राइटनेस की तो ये अराउंड 1200 निट्स तक पीक ब्राइटनेस आपको दे देता है। तो यहाँ पे ब्राइटनेस और डिस्प्ले में तो बिल्कुल भी इशू नहीं है। और इसी के साथ में यहाँ पे आपको 120 हर्ट्ज का हाई रिफ्रेश भी देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे डिस्प्ले में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया। अगर बात करें कैमराज की तो फ्रंट में आपको 32 मेगापिक्सल की सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाती है, और पीछे की कैमराज की बात की जाए तो प्राइमरी है 64 मेगापिक्सल का I M X six eighty six वाला सेंसर, बाद में है 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो। अगर बात करें कैमरा एप्लीकेशन की तो यहाँ पे आपको सारे के सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको डेडिकेटेड 64 एम पी का भी मोड देखने को मिल जाता है, जिससे आप हाई रेजोल्यूशन वाली पिक्चर्स खींच सकते हैं। बाद में यहाँ पे आपको अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस भी देखने को मिल जाती है, जो कि 8 मेगापिक्सल वाली है। बाद में यहाँ पे आपको डिजिटल क्रॉप्ड इन जूम देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे अगर हम मोर सेटिंग्स में क्लिक करें तो यहाँ पे आपको मैक्रो का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो बाकी रियलमी फ़ोन्स की तरह भी यहाँ पे आपको कैमरा यूआई देखने को मिलता है। अगर बात करें परफॉर्मेंस की तो यहाँ पे आपको मिलेगा MediaTek Dimensity 1000 plus वाला चिपसेट, जहाँ पे आपको फ्लैगशिप लेवल की परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती है। ये एक 5G chip है तो यहाँ पे आपको स्मूथ एक्सपीरियंस भी देखने को मिल जाता है, उसी के साथ में फास्टर कनेक्टिविटी भी देखने को मिलती है। अगर बात करें इसकी AnTuTu score की तो यहाँ पे आपको 5,32,000 के आसपास आपको यहाँ पे बेंचमार्क स्कोर्स देखने को मिल जाते हैं। तो ये एक बहुत ही पावरफुल चिपसेट है। अगर बात करें बैटरी की तो यहाँ पे आपको मिलेगी 4500 मिली एम्पियर की बैटरी, और उसी के साथ में है 65 वाट SuperDart Charging वाला सपोर्ट, जो कि आपके फ़ोन को 0 टू 100% बस 34 मिनट्स में चार्ज कर देगा। तो यहाँ पे आपको बैटरी और चार्जिंग में कोई भी इश्यू देखने को नहीं मिलता। तो अगर बात करें सॉफ्टवेयर की तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा रियलमी यूआई, और यहाँ पे आपको Android 10 out of the box देखने को मिल जाता है। अगर फाइनली बात करें प्राइसिंग की तो जो बेस वेरिएंट है वो है सिक्स जी बी रैम और वन ट्वेंटी एट जी बी वाला, उसकी प्राइसिंग है around two one nine nine yuan. अगर हम इसे इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट कर दें तो वो होती है around twenty three thousand Indian rupees. तो आप देख सकते हैं इस प्राइस पे बहुत ही अच्छा ये फ़ोन है, बट अभी के लिए यहाँ पे कोई भी कंफर्मेशन नहीं है कि ये इंडिया में लॉन्च होगा या नहीं। और अगर बात की जाए बाकी के वेरिएंट्स की तो मैंने कमेंट सेक्शन में और डिस्क्रिप्शन में बाकी के वेरिएंट्स की प्राइसिंग पिन और नोट कर दी है, तो आप उन्हें भी जाकर देख सकते हैं। तो ये था रियलमी की तरफ से एक ओवरऑल पैकेज। तो आप मुझे ज़रूर से कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा कि आपको इस फ़ोन में सबसे बढ़िया चीज़ क्या लगी, और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा क्योंकि मैं ऐसी ही और रोज़ाना वीडियोस आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। तो बस आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।